हेलो गाइज मैं हूँ पपो और आप सबको आसानी से किलियर करने वाला हूँ बीसम संख्या ओके अगर आपको सम संख्या आ गया है तो वड़िया है और मैंने सम संख्या का वीडियो अल्रेडी बना रखा है तो आप उसे जाकर देख लेजेगा यहाँ पर हम समझने वाले हैं बीसम संख्या तो आईए इसको अब समझी लेते हैं यहाँ पर आप सबको किलियरली दिख रहा होगा बीसम संख्या ठीक है इसे इंगलिस में कहते हैं ओड नंबर ठीक है और आगे मैंने लिख रखा है कि जो भी संख्या में दो से पुरा-पुरा भाग न लगे उसे ही कहते हैं बीसम संख्या यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 30 और अनंत तक अनंत तक कहने का मतलब यह है कि यह आगे और बढ़ सकता है तेश के आगे और हम 25 भी ले सकते हैं तो यहाँ पर यह जो संख्या आपको दिख रहे हैं यह हमारे बिसम संख्या है क्यों? क्योंकि इन सब में अगर हम भाग लगाएंगे न तो यह सब पूरा पूरा नहीं कटेंगे जैसे यहाँ पर आप गौर किजिए यहाँ पर हम ले लेते हैं एक्जामपल के लिए 3 अब 3 में हम जैसे ही 2 से भाग लगाती हैं तो 2 एकम 2 यहाँ पर हो जागा अब ऐसे करेंगे तो 1 बच जागा अब एक बच जागा तो यह से भाग लगाएंगे तो यहाँ पर यह कम है तो नहीं कटेगा यहाँ पर हम पॉइंट देकर लिखना पड़ेगा तो भाई साब दसमालों में यहाँ पर इंसवर आ जागा दसमालों में यह कट जागा तो हमें दसमालों में नहीं काटना है ऐसे ही काट देना है पूरा पूरा तो यहाँ पर आप देख पा रहा है कि 2 से यह 3 नहीं कट रहा है यानि 3 हमारा क्या है बीसम संक्या तो दो से जिस भी संक्या में हम भाग लगाएंगे अगर वो पुरा-पुरा नहीं कटेगा तो उसे ही हम कहेंगे बीसम संक्या तो यहाँ पर यह सब में हम भाग लगाएंगे तो यह नहीं कटेंगे ठीक है? तो यह सब हमारे क्या है? बीसम संख्या है और अगर आपसे पुछ दिया जाए कि यहाँ पर यह जो संख्या है इस ते रहके आप यह बताईए कि यह हमारे बीसम संख्या है कि नहीं तो आप नंबर देखकर आप बता सकते हैं आप क्या किज़ेगा कि दो से भाग लगाएगा तो ज्यादा हमें देर हो जाएगा तो बीसम संख्या को पचानने के लिए एक मैंने ट्रिक लिख रहा है वो यहाँ पर आप ध्यान देजिए ट्रिक क्या है यहाँ पर समझी है यहाँ पर मैंने ट्रिक लिख रहा है सो ट्रिक और यहां पर लिखा हुआ है कि जो भी संख्या के इकाई अंक में एक, तीन, पांच, साथ, नौ अगर आपको देखने को मिलता है तो वो समझी हमारा क्या है बिसम संख्या एक्जामपल के लिए यहां पर हम लिख दे रहे हैं ये, ये और ये आप देखकर बताईए कि ये बिसम संख्या है की नहीं तो बिसम संख्या के लिए मैंने क्या कहा है कि दो से आप भाग लगाए अगर दो से नहीं कटेगा पूरा-पूरा तो उसे हम कहेंगे बिसम संख्या संख्या है यह संख्या मैंसे कोई है तो यहां पर घो संख्या है यहां आवला कोई न कोई है तो भाई शाहब पुरा पुरा नहीं कटेगा तो उसे ही है कहेंगे हम बीसम संक्या तो बीसम संक्या के बारे में अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर लिखेगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाय बाय टेक क्यार बने रहिए और जूड़े रहिए हो सकत तो एक लाइक जरूर कीचेगा